Students, good evening actually, because seven fifty का टाइम हो चुका है। I am a little late and sorry for that. Let us start our class. Email writing जो है बेटा क्लास सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ तीनों ही क्लासेज में इंक्लूडेड है, ठीक है। और सीबीएसई, uh, क्योंकि टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, देखो हम कब तक लेटर लिखते रहेंगे या ये लेटर वो लेटर करते रहेंगे। सीबीएसई का जो फॉर्मेट है आप अपनी बीबीसी उठा के देखोगे तो, तो उसमें ईमेल राइटिंग भी है। तो ईमेल राइटिंग आज हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले है email is currently the most use communication channel in the business environment as business rely on, rely on का मतलब होता है डिपेंड ऑन, ठीक है, क्योंकि बिजनेस जो है सारा डिपेंड करता है at on it heavily for sending messages across long distance in short time. Quickly जल्दी से जल्दी मैसेज भेजने के लिए, क्योंकि लेटर लिखोगे पोस्ट करोगे दस दिन बाद वो जाके मिलेगा, तो वो टाइम जा चुका है। मैसेजिंग प्लस ईमेलिंग जो है वो यूज की जाती है आज के टाइम पे। तो ईमेल करंट सिनेरियो में बहुत इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन का टूल है। बिजनेस ईमेल्स एटिकेट्स, एटिकेट की स्पेलिंग देखो, वैसे मैंने सेवन्थ क्लास में डिफिकल्ट वर्ड भी लिखवाए थे, उनमें भी थी, है ना। लेकिन एटिकेट्स, बिजनेस एटिकेट्स जो होते हैं ना, encompasses a set of rules indicating effective, proper, polite way to behave and receiving emails. Sending and receiving के लिए जो है एक बिजनेस का एक एटिकेट होता है। जैसे बिजनेस लेटर लिखते हैं ना, अननोन पर्सन से बात कर रहे हो तो आपको नहीं पता वो किस चीज़ पे कैसे रिएक्ट करेगा, तो बड़े ही लिमिटेड और पोलाइट वे में बात की जाती है। The rules of etiquettes are focused on how message should look and on what they should contain. तो क्या लिखा जाएगा, किस तरीके से लिखा जाएगा और ईमेल किस तरीके से होगी। देखो एक है हमारे पास मैसेजिंग के लिए व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, इंस्टा हो गया, ऑल these things. तो ये जो मीन्स है वो हमारे होते हैं पर्सनल लाइफ के लिए, हम फ्रेंड्स से रिलेटिव्स के साथ कनेक्टेड रहने के लिए यूज कर रहे हैं। लेकिन दूसरा तरीका क्या है ईमेलिंग का, जिसको कि प्रोफेशनल लाइफ में या फॉर्मल लाइफ में हम यूज करते हैं। तो ईमेल इस टाइप की चीज़ है कि हम बिजनेस के रिगार्डिंग या उन उस पर्सन के लिए यूज करते हैं जिनको हम नहीं जानते। फॉर एग्जांपल कोई जॉब के लिए एप्लीकेशन देने के बजाय तो व्हाट्सएप पे हम चैट स्टार्ट नहीं कर सकते ना, वहाँ पर उनके ईमेल आईडी पर हमें क्या करना पड़ता है, <coughs> ईमेल भेजेंगे, सॉरी स्टूडेंट्स। तो ईमेल सेंड करते हैं, then वो देखते हैं, उसका रिप्लाई आता है, all this things. Okay, let us start email writing. Now see बेटा, जैसे हम लेटर राइटिंग में फॉर्मेट करते हैं ना, हमारे पास फॉर्मेट होता है कि सबसे पहले एड्रेस लिखा जाएगा, उसके बाद हमारे पास सैल्यूटेशन होता है, ये सारी चीज़ें। तो जो ईमेल राइटिंग है उसका भी फॉर्मेट होता है, फॉर्म होता है, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है, ईमेल एड्रेस को हमें फिल करना पड़ता है।
शॉर्ट थ्रोट है भाई, प्रॉब्लम आ रही है, चलो कोई बात नहीं। सब्जेक्ट उसके बाद लिखते हैं कि किस के रिगार्डिंग लिख रहे हैं, सैल्यूटेशन होता है, क्लोजिंग होती है। फॉन्ट डिसाइड करते हैं किस फॉन्ट में लिखा जाएगा। पैराग्राफ के बीच में स्पेसिंग करनी इम्पोर्टेंट होती है। इवन जो आपके कंप्रीहेंशन जो सॉरी जो पैराग्राफ लिखते हैं उसमें पंचुएशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। Then signatures तो मस्ट है ही, किसने लिखा है ये। तो ये हो गया स्टाइल। सबसे पहले ईमेल एड्रेस लिखोगे, फिर subject, salutation and closing, salutation लिखोगे, क्लोजिंग भी किस तरीके से होगी, बीच की चीज़ की बात ही नहीं हो रही है अभी। फॉन्ट कौन से होंगे, पैराग्राफ में स्पेसिंग किस तरीके से करनी है, सिग्नेचर्स। ओके, अच्छा हमने बात की स्टाइल की, लेकिन जो कंटेंट होता है मतलब उसके अंदर जो लिखा जाएगा, मान लो लेटर लिख रहे हो, ये तो जैसे फॉर्मेट वाली बात होगी ना, लेकिन कंटेंट जो होता है उसकी बात करते हैं। पहले राइटिंग स्टाइल कैसा होना चाहिए वो देखेंगे। टोन एंड पंचुएशंस किस तरह लहजे में बात करनी चाहिए, पोलाइटली बात करनी है ना, और इन्यूमरेशंस करने चाहिए, और साथ में अटैचमेंट्स जो होते हैं ना, अटैचमेंट्स भी देखने, मतलब कोई फाइल भेज रहे हो, मान लो मैं ही सर के पास ईमेल सेंड करूँ तो सबसे पहले लिखूँगी कि किसके रिगार्डिंग है, एड्रेस, सारी चीज़ें लिख दी, और उसके बाद फिर अटैचमेंट होते हैं कि ये जो पीडीएफ है ये स्टूडेंट तक पहुँच जाए या तुम्हारे पास कुछ आए, ठीक है। तो ये अटैचमेंट की बात होगी। Let us start, sorry let us move to the next slide. देखो बेटा, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एड्रेस वाले पार्ट की। ईमेल एड्रेस जब लिखते हैं तो, या ईमेल आईडी जब लिखते हैं किसी की, तो वहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, एक सीसी का होता है, एक बीसीसी का होता है। सीसी का मतलब है कार्बन कॉपी और ब्लाइंड बीसीसी का मतलब है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अब इनको समझना है क्या है ये। जब copying individual on an email is a good way to send your message to the main recipient while uh, also sending someone else a copy at the same time. This can be useful if you want to convey the same extract exact message to more than one. ठीक है, और blind copying email to a group of people can be useful when you don't want to everyone on the list to have each other's emails address. The only recipient address that will be visible to all recipient recipient is the one to uh, in the to field. अब इस चीज़ को समझो जो ये लिखा हुआ है। सबसे पहले ये बोलता है कि अगर हमें भेजना है, मान लो आप किसी को ईमेल भेज रहे हो, तो यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, एक तो आएगा सीसी का और दूसरा आएगा बीसीसी का। अब सीसी से क्या मतलब है, जैसे मान लें आप, आपका जो आप ईमेल रिसीव करते हो, ठीक है, आपके पास ईमेल आई हुई है ना, वो आपके पास सिक्सटीन सिक्सटीन है, ठीक है, आईडीज हैं जिनसे आपके पास रिसीव हुई है। आप चाहते हो कि सबको एक साथ आप क्या करो कि रिप्लाई कर दो, ठीक है? तो आपने सीसी किया, वो कार्बन कॉपी मतलब जितनी भी आपके पास ईमेल है सबको वो सिलेक्ट करेगा और उसके पास भेज देगा। जबकि बी सी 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 में क्या हुआ कि आप खुद सिलेक्ट करोगे कि सबको नहीं भेजना है, आउट ऑफ सिक्सटीन आप सिर्फ सिक्स को चाहते हो, तो फिर आपको क्या है ना उसमें से सिलेक्ट करना पड़ेगा कि इन इनके पास जाना चाहिए, तो फिर वो इंडिविजुअली या फिर उस ग्रुप के पास ही जाएगी, सबके पास नहीं जाएगा। तो ये जो है एड्रेस फिल करने के लिए है, आप एड्रेस कैसे लिखोगे ईमेल का। अब देखो बेटा, सबसे पहले हमने एड्रेस वाली बात की, अब हमारे पास आता है सब्जेक्ट लाइन। तो किस लिए लिख रहे हैं वो बताना है। Email subject lines are like newspaper headlines. तो जैसे हेडलाइन लिखते हैं या लेटर का सब्जेक्ट लिखते हैं, मान लो आप जैसे सिक लीव के लिए लिख रहे हो, सबने लिखी होगी, तो क्या करते हैं सिक लीव सब्जेक्ट लिखा और उसके लिए एप्लीकेशन फॉर सिक लीव ये लिख लेते हैं ना। इसी तरीके ईमेल हम लिख किस वे में रहे हैं, किसके लिए लिख रहे हैं, वही हमारा सब्जेक्ट है। They should convey the main point of the email और the idea that you want to read reader to take away from your email. जो मेन इंपॉर्टेंट आइडिया है, मान लो आप लिख रहे हो ईमेल किसी को, या आपने ईमेल लिखी आ, किस लिए कि किसी का डिफेक्टिव वो आ गया, मान लो मोबाइल ख़रीदा था और वो जो पीस आया वो डिफेक्टिव है, वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो complaining against the defective mobile, इस तरीके से बस ग्रीटिंग्स होंगे। उसके बाद डायरेक्ट यूज़ मत करो, ग्रीटिंग्स के साथ कर, स्टार्ट करो। जैसे इसको सैल्यूटेशन भी बोलते हैं हम, dear mister Smithson, dear mister Stringer, तो जो भी है नाम किसी का भी कुछ भी दिया हुआ है उसको यूज किया। It is also dear miss भी हो सकता है, शॉर्ट फॉर्म भी हो सकती है। तो सबसे पहले चीज़ें तो वही है ना, सबसे पहले एड्रेस लिख दिया, उसके बाद सब्जेक्ट आ गया, उसके बाद ग्रीटिंग्स डियर मतलब नाम के साथ और डियर यूज करके, जैसे रिस्पेक्टेड सर बोलते हो या डियर मिस्टर गुप्ता कुछ भी आप बोल रहे हो, तो लेटर वाले ही चीज़ें हैं, लेकिन थोड़ा अलग तरीका है। नेक्स्ट पार्ट जो हमने देखा तो वो क्या था, सैल्यूटेशन था। डियर मिस्टर मिसेज मिसेज जो भी लिख रहे हो वो है, डियर मैडम सर है। और अगर आप क्लोजिंग कर रहे हो तो क्या होगा, योर सिंसियरली हो गया, फेथफुली हो गया, बेस्ट विशेज हो गया, काइंड रिगार्ड्स हो गया, सी यू सून, या क्लोजिंग से पहले हियर फ्रॉम यू सून, इस तरीके के वर्ड आप यूज कर सकते हो। थोड़ा चीज़ें अजीब लग रही होंगी, लेकिन एक एक दिखाती हूँ सैंपल आपको, फिर चीज़ें इजी लगेंगी। ईमेल को हम क्लोज कैसे करेंगे, क्लोजिंग कैसे होगी। Before you end your email it is polite to thank your your reader one more time as well as add some courteous closing remarks. तो कुछ बड़े ही पोलाइटनेस के साथ वर्ड लिख सकते हैं, थैंक बोल सकते हो। Thank you for your patience and cooperation, thank you for your consideration, if you have any question और concern don't hesitate to let me know, I look forward from hearing you. तो इस तरह के वर्ड्स को भी यूज कर सकते हैं।
Let us see on an email so that you can clearly understand. Dear Mister Ram, सबसे पहले नाम लिखा है, कोमा है, वो सी सी और बी सी सी वाला जो ऑप्शन है ईमेल एड्रेस वाला, ऑलरेडी आपके ऊपर दिया होता है मोबाइल में, आप फिल कर सकते हो। I am writing in reference to the current situation with the Delhi airport project. I have a number of questions which we hope you could answer. तो कहता है कि कोई क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन है दिल्ली एयरपोर्ट प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग और उनके बारे में पूछना है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो यहाँ पर एक स्टार्टिंग में अपना देकर और उसके बाद छोड़ दिया है, इससे पहले सब्जेक्ट भी लिखा गया होगा, लेकिन वो ना ऑटो फिल करने के लिए वो उसमें लिखा होता है, एक बार ईमेल खोल के देखना, दिखे दिखेगा आपको। First of all could you please provide us with the an update on where you are on the Delhi airport project. We would also appreciate if it, uh, it if you could clarify that what the current issue with the delivery system are and confirm when you expert. मतलब कोई uh, ये बिजनेस के लिए लिखी गई है, कोई डीलिंग हो रही है और उसके रिगार्डिंग पूछ रहे हैं दिल्ली एयरपोर्ट पे कि क्या करंट सिचुएशन है, किस तब कैसे डिलीवरी होगी और कब तक होगी। Could you also, देखो कुड का यूज है, बहुत पोलाइटली बहुत बोला जाता है, और could you please, could you please, ठीक है, पोलाइटली वे करा। Whether the post installation support covers the equipment 24 hour 24 hours a day and what is the include. इतना डिफ़िकल्ट हम नहीं लिखेंगे, तो ये थोड़ा ज़्यादा डिफ़िकल्ट वे में हो गया है, लेकिन लिखने का स्टाइल ही यही है। पैराग्राफ में डिवाइडेड है और उसके बाद ये लास्ट में देखो, I would really appreciate if you could deal with these matters urgently. और ठीक है, क्लोजिंग हो गया। Looking I look forward to hear from you, your sincerely, अपना नाम आ गया और कौन हो ये लिख दिया। लेटर वाले ही फॉर्मेट है ना बेटा, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन ऊपर वाला जो है सी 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 और सब्जेक्ट वाला वो देख लेना, अब मोबाइल के अंदर होगी। अब क्या करना है मैं बताती हूँ आपको। सबसे पहले क्या करो, मेरा ईमेल एड्रेस देखो, मेरा ईमेल एड्रेस है एम टू थाउजेंड फाइव है ना, और उसके बाद एस इलेवन और at the rate of Gmail dot com, ठीक है, जी मेल डॉट कॉम। और चीज़ों को प्रैक्टिकली करते हैं पहले और नोटबुक में लिखने के बजाय, ठीक है। तो अब सबको क्या करना है, एक एक ईमेल मुझे लिख के भेजनी है। उस ईमेल के अंदर क्या लिखोगे, सबसे पहले मेरा ईमेल एड्रेस नहीं नोट किया है, रिवाइंड करके देख लेना, चीज़ों को क्लियर हो जाएगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले आप मेरा एड्रेस लिखोगे, ठीक है, ईमेल एड्रेस, उसके बाद सब्जेक्ट लिखोगे। सब्जेक्ट क्या लिखोगे, writing my first email, okay, writing my first email, ये सब्जेक्ट लिख देना है सबने। और उसके बाद क्या करोगे, आ, मेरा नाम आपको पता ही होगा, मिसेस पूनम मुदगिल, ठीक है। You can write my name name there. यहाँ पर जो डियर मिस्टर राम लिखा हुआ है, यहाँ पर आप मेरा नाम इंक्लूड कर देना। और उसके बाद सिर्फ इतना लिखो कि I am writing this email to show you that I can write this, I can write an email. Okay, first हो गया। उसके बाद लिखना है आपको कि this is my first email and hopefully if you receive me it kindly inform me, ठीक है। और थैंक्स लिख के और उसके बाद फिर अपना योर्स ओबीडियंटली, क्योंकि आप स्टूडेंट्स हो, और यहाँ पर अपना नाम मेंशन कर दोगे, ठीक है। और कौन हो, जैसे डेवलपमेंट मैनेजर लिखा हुआ ना, तो यहाँ पर कौन सी क्लास के स्टूडेंट हो ये बता दोगे, ठीक है। ये काम मैं आपको दे रही हूँ class actually class seventh, eighth और नाइन्थ। नाइन्थ क्लास में एक वीडियो पहले भी आई है, वो वीडियो किसके रिगार्डिंग है, वो वीडियो है बेटा आपकी H B S E students के लिए पोस्टर मेकिंग की, वो सी बी एस ई के लिए नहीं है, तो उसमें मत जाओ। आपका जो ये ईमेल राइटिंग है उसको करोगे, ओके। ठीक है student, till then take care and bye. और वैसे भी प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, सीख लो, काम आएंगी। इंटरेस्ट के साथ करना। राइटिंग में, नोटबुक में राइटिंग के लिए कुछ नहीं दे रही हूँ, लेकिन देखती हूँ मैं मेरे पास कितने स्टूडेंट्स की ईमेल आती है, फिर मैं स्क्रीनशॉट के साथ दिखाती हूँ आपको किसने लिख के भेजी, ओके।